नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आदेशपुरी। Bihar में अभी जो महागठबंधन की सरकार है उसका सबसे पहला प्राथमिकता है बिहारी युवाओं को रोजगार देना। 20 लाख सरकारी नौकरी और रोजगार की बातें होती हैं, लेकिन आपको हम बता दें कि 2024 और 25 में देश और राज्य में चुनाव होने वाला है और इसको लेकर Bihar सरकार एक मास्टर स्ट्रोक देने वाली है वैकेंसी के क्षेत्र में। आज bihar ka budget पेश हो रहा है और अनुमान है इसमें कि 8 लाख युवाओं को नौकरी दी जाएगी अगले दो सालों में, यानी कि 2024-25 में 8 लाख युवाओं को रोजगार देने का प्लानिंग सरकार कर रही है। विस्तार में आपको बताते हैं हम। आ, बजट में नीतीश सरकार 2024 के लोकसभा और 2025 के विधानसभा चुनाव के लिए मास्टर स्ट्रोक लगाने जा रही है। मंगलवार यानी कि आज पेश होने जा रहे 2023-24 के बजट में सबसे बड़ी घोषणा सरकारी नौकरी में 8 लाख से अधिक नियुक्तियों की हो सकती है। राज्य सरकार ने इसकी पूरी तैयारी कर रखी है। घोषणा को तुरंत अमल में लाने के लिए विभिन्न विभागों से लगभग सात लाख तिरासी हजार वैकेंसी का डाटाबेस तैयार कर लिया गया है। कुछ और विभागों तथा बोर्ड, निगम और आयोगों से वैकेंसी की रिपोर्ट आनी बाकी है। Bihar सरकार के आगामी बजट का मुख्य फोकस मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सात निश्चय पार्ट दो को पूरा करने पर होगा। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग में लगभग तीन लाख शिक्षकों की नियुक्ति का करने का तैयारी जो है वो हो रहा है। चालीस हजार प्रधान शिक्षकों की भी नियुक्ति बीपीएससी के माध्यम से किया जाना है। स्वास्थ्य विभाग में एक लाख साठ हजार कर्मियों की वैकेंसी है। police विभाग में भी एक लाख सिपाहियों की भर्ती होनी है। विश्वविद्यालयों में छह हजार शिक्षकों और बड़ी संख्या में शिक्षकेतर कर्मचारी नियुक्त हो सकते हैं। दो हजार सर्वेक्षण अमीन की भी नियुक्ति की तैयारी चल रही है। आपको बता दें कि बजट के आकार में भी दस प्रतिशत अधिक बढ़ोतरी की तैयारी है। पिछले बार दो लाख सैंतीस हजार करोड़ का बजट प्रावधान था, इस बार यह राशि दो लाख साठ हजार करोड़ से अधिक होगी। नई नियुक्तियों से वेतन पर बढ़ने वाले भार के लिए भी राशि का प्रावधान किया जाएगा। आपको बता दें कि जो सात निश्चय पार्ट टू है उनके सभी प्रावधानों में वृद्धि करने का प्रयास करेगी। जो सात निश्चय के जो प्रावधान हैं उसमें है युवा शक्ति Bihar की प्रगति, सशक्त महिला सक्षम महिला, हर खेत तक पानी, स्वच्छ गांव समृद्ध गांव, स्वच्छ शहर विकसित शहर, कनेक्टिविटी होगी और आसान, सबके लिए स्वास्थ्य सुविधा। तो बता दें आपको कि 2020 का विधानसभा चुनाव हुआ था और उसमें चुनाव के घोषणा पत्र में डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने ये हर एक सभाओं में हर एक अपने भाषणों में ये कह रखा था कि हमारी सरकार रोजगार को लेकर फोकस रहेगी, पहली प्राथमिकता सरकारी नौकरी रहेगी और 10 लाख रोजगार दिए जाएंगे। 9 अगस्त को महागठबंधन का निर्माण होता है, bihar की बागडोर उनके हाथ में आती है। तो 15 अगस्त 2022 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा गांधी मैदान के प्रांगण से ये घोषणा किया जाता है कि हम 10 लाख नौकरी ही नहीं, 10 लाख रोजगार एक्स्ट्रा भी देंगे, यानी कि 20 लाख युवाओं का कल्याण होगा महागठबंधन की सरकार से। लगातार दबाव बढ़ते जा रहा है, छः महीना हो गया लगभग सरकार बने हुए, और ऐसे में आज बजट का दिन है, बजट पेश हो रहा है। 2024 लोकसभा का चुनाव है और आपको पता भी है कि bihar प्रतिनिधित्व करने के प्रयास में है प्रधानमंत्री उम्मीदवार के लिए। नीतीश कुमार प्रधानमंत्री के उम्मीदवार बनने की चाह में हैं और पूरा महा-, महागठबंधन की पहली प्राथमिकता यही है कि इस बार bihar से प्रधानमंत्री बने, और उसके लिए ज़रूरी है कि बिहारी लोगों का, खासकर बिहारी युवाओं का समर्थन उन्हें प्राप्त हो। इसके बाद 2025 का भी विधानसभा चुनाव है, तो इन सबों को ध्यान में रखते हुए पहली प्राथमिकता पर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है। 8 लाख रोजगार इन 2 सालों में दिए जा सकते हैं। हालांकि ये अभी भी उनके चुनावी वादे से कम है। 10 लाख सरकारी नौकरी और 10 लाख रोजगार की बातें हुई थी, लेकिन 8 लाख भी सरकार अगर इन 2 सालों में पूरा कर ले तो बिहारी युवाओं का कल्याण हो जाएगा और इससे सरकार को बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो हम आशा करेंगे कि सरकार ने जो भी वादा बिहारी युवाओं से किया है उसे पूरा करें और साथ-साथ पारदर्शिता और समय सीमा का ख्याल जरूर करें। देखिए बजट चल रहा है, क्या इसका लब्बोलुआब रहता है शाम तक पता चल जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।